अगर आप अपने Business में ग्रोथ करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले नंबर पे आपको करना होगा Business automation. Business automation में क्या चीज आती है, हमने बात की है फाइव स्टेप्स की, फाइव पिलर्स बोल सकते हैं आप उनको, फाइव स्टेप्स बोल सकते हैं, फाइव फाउंडेशंस बोल सकते हैं, फाइव हॉर्स बोल सकते हैं, जिनसे आप अपने Business को बहुत तेजी में Grow करा सकते हैं। कौन कौन से वो फाइव पिलर्स हैं? नंबर वन पे आता है मार्केटिंग और लीड जनरेशन। मार्केटिंग और लीड जनरेशन का मतलब होता है कि आपके Business के बारे में लोगों को जानकारी हो, तो वो कैसे होगी उस पर हम अभी बात करेंगे, क्योंकि लीड जनरेट होना जरूरी, कस्टमर्स Business के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कस्टमर्स। तो कस्टमर आपके पास कैसे आएंगे? आजकल सोशल मीडिया, ऑनलाइन Business, ये बहुत जरूरी, क्योंकि देखिए अभी फिर ये लॉकडाउन लग जाएगा और कोरोना है, बंद हो जाएंगे, पैक हो जाएंगे, तो आप घर बैठे ऑनलाइन Business कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप अपना ऑनलाइन Business स्टार्ट करना चाहते हैं तो भी आप मुझे मिल सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। अगर आपका Business है और आप उसे ऑटोमेट पे ले जाना चाहते हैं, मतलब अपने आप Business को स्वचालित करना चाहते हैं, यानी आप रहें ना रहें आपका Business चलता रहे, तो उसके लिए भी आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और अपने Business को ग्रोथ और स्केल करना चाहते हैं तो भी आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। जहां पे आइए आप हमारे प्रोग्राम्स में, सेमिनार में, वेबिनार में, जहां में हम आपको बताते हैं, सिखाते हैं, पूरी ट्रेनिंग देते हैं कि कैसे आप अपने Business को Grow कर सकते हैं, कैसे आप अपना ऑनलाइन Business स्टार्ट कर सकते हैं और कैसे आप अपने Business को स्केल ऑटोमेट कर सकते हैं। ठीक है, फाइव स्टेप्स मैं आज आपके सामने शेयर करूंगा। फाइव स्टेप्स हैं जो फाइव फाउंडेशंस हैं, फाइव हॉर्सेस हैं। नंबर वन पे है marketing and lead generation. Marketing and lead generation का मतलब है लोगों को आपके बारे में जानकारी हो, अवेयरनेस हो, और लीड जनरेट मतलब कस्टमर मिले। नंबर सेकंड पे आता है आपका सेलिंग। फिर आपको सेलिंग करना होती है। कस्टमर मिल गया, आपको पता चल गया कि आपके कौन से ड्रीम कस्टमर हैं, ड्रीम बायर कौन से हैं। उसके बाद में नंबर सेकंड पे आता है आपका सेलिंग, कि आपकी सर्विस है, प्रोडक्ट है, आप उनको सेल करें। नंबर थ्री पे आता है फाइनेंस और अकाउंटिंग। आपके, आपके अकाउंट्स कैसे हैं, आपका फाइनेंस कैसा है, कहां से फंडिंग होगी आपको, ठीक है। नंबर फोर पे आता है एचआर और आपका एडमिनिस्ट्रेशन, जैसे टीम, टीम होना बहुत जरूरी है। टीम कैसे हो, आपको तीन स्टेप्स दूंगा मैं, तीन सीक्रेट्स मैं शेयर करूंगा आपके साथ में कि आपको कहां से आपके बेस्ट आपको टीम मिल जाए और उसको कैसे अक्वायर करके रखें, कैसे बेस्ट टीम को हायर करें, कैसे रोक के रखें, रिटेन कैसे रखें, जो आपके लिए बिना, बिना सैलरी और बिना किसी चीज के काम कर सकें, ठीक है। नंबर फोर्थ पे आता है आपका माइंडसेट। माइंडसेट बहुत जरूरी है, क्योंकि माइंडसेट नहीं होगा, Business वाली सोच नहीं होगी तो आगे कुछ भी नहीं। माइंडसेट लेके चलना है कि टेन एक्स अपने Business को कैसे लेके चलना है, कहां से कैसे Grow करना है। फिर आता है सिस्टम। सिस्टम यानी ऑपरेशंस, आपके operations day to day work, daily daily के वर्क है, वो कौन करता है, कैसे करता है, वो सब लिखे में होना चाहिए। मैं आपके सामने एक शीट शेयर करूंगा जिसमें आपको ए टू जेड जानकारी दी जाएगी कि दो साल, तीन साल, दो महीने, चार महीने, छह महीने, साल भर में आपका Business कैसे Grow करेगा, कैसे आप आगे बढ़ेंगे। प्लान होगा, शीट होगी, सब लिखा हुआ रहेगा, सब ए टू जेड आपके पास स्ट्रक्चर होगा। क्योंकि आपने देखा होगा बहुत सारी कंपनीज हैं, बहुत सारे जो लोग हैं वो कैसे काम करते हैं, जैसे मेट्रो है, मेट्रो कैसे काम करती है, ऑटोमेट मोड पे है, वहां पे कोई आया नहीं आया, ऑफिसर है नहीं है, लेकिन काम होता रहता है। तो आपका Business अगर ऑटोमेट नहीं है तो आप स्केल नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि आप, आप Grow नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि आप फंसे हुए हैं डे टू डे वर्क में। छोटे छोटे काम करते रहोगे तो लाइफ में बड़े काम नहीं कर पाओगे। अगर बड़े काम करना चाहते हैं आप तो छोटे छोटे कामों पर से आपको ध्यान हटाना होगा, आपको काम को डेलीगेट करना होगा, है ना। डेलीगेट करना सीखेंगे, डेलीगेशन, ये कैसे डेलीगेट करते हैं, आप अपने काम को दूसरे लोगों को डेलीगेट कर दें, ठीक है। तो जुड़िए हमारे साथ 3 डे की प्रोग्राम ट्रेनिंग में, जहां पे हम आपको ए टू जेड 5 स्टेप्स और 5 फाउंडेशंस देते हैं, जिनसे आपका Business ऑटोमेट होके नेक्स्ट लेवल पे पहुंच जाएगा। कैसे आप अपनी इनकम को डबल कर लें, ट्रिपल कर लें, टेन एक्स कर लें, ठीक है। तो आइए आप जुड़िए हमारे साथ, जहां पे मैं आपको दूंगा ट्रेनिंग, कैसे आपको अपने स्टेप्स करना है। मैं आपकी टीम के साथ, आपके साथ वर्क करूंगा। कैसे मैंने 500 से ज्यादा एंटरप्रेन्योर्स को उनके Business में हेल्प कराई और उनके Business को Grow कराया।